हेलो फ्रेंड्स, gk Gurukul में आपका स्वागत है। Physics simplified सीरीज में हम फिजिक्स को सिंपल तरीके से समझेंगे। इसके लिए हमने जो पीडीएफ तैयार की है वो आपके लूसेंट, घटना चक्कर, एनसीईआरटी और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन का कंपाइलेशन है। ये आपके सभी एग्जाम्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। लेक्चर स्टार्ट करते हैं। अगर किसी बॉडी पर हम फोर्स लगाते हैं और उस फोर्स की वजह से वो बॉडी थोड़ा डिस्प्लेस करती है, अपनी जगह चेंज करती है, तो वहां पर Work डन होता है। Work डन का फॉर्मूला है F S cos theta. F denote करता है फोर्स को, एस डिस्प्लेसमेंट को, और कोस थीटा एफ और एस के बीच में जो एंगल है वो कोस थीटा। जैसे मान लो कोई ब्लॉक है, यहाँ पर आपने फोर्स लगाया और उस वजह से उसने डिस्प्लेस किया इस डायरेक्शन में, तो इस केस में Work डन होगा, बट एंगल कितना होगा, जो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच में एंगल है, यानी जीरो डिग्री। तो यहाँ पर Work डन कितना होगा, एफ एस। कोस थीटा वाले को हम शॉर्ट फॉर्म में लिखें तो Work डन होता है एफ डॉट एस। जो डॉट प्रोडक्ट होता है दो वेक्टर के बीच का, वही कोस थीटा होता है। जैसे मान लो कोई खिलौना कार है और इस पर रस्सी बंधी हुई है जिसे कोई बच्चा खींच रहा है। अब ये फोर्स तो लगा रहा है इस तरफ, मूव कर रही है इस डायरेक्शन में, इनके बीच में फोर्स और जो डिस्प्लेसमेंट हुआ है इसके बीच में जो एंगल है ये थीटा है। यही फिर एफ और एस के बीच में फिर हम कोस थीटा यूज करते हैं। देखो हॉरिजेंटली जो भी एंगल रहेगा वो होगा कोस थीटा, और वर्टिकली कोई एंगल होगा तो उसे हम कहते हैं साइन थीटा। इसी को ही हम डॉट प्रोडक्ट कोस थीटा के लिए यूज करते हैं। और दो वेक्टर के बीच में अगर कहीं क्रॉस प्रोडक्ट आए तो हम वहां पर साइन थीटा यूज करते हैं। अब ये गाड़ी किस तरफ मूव कर रही है, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, और हॉरिजॉन्टल की तरफ होता है कोस थीटा, यानी कोस थीटा की वजह से मूव कर रही है। वहीं अगर कोई बॉडी वर्टिकल डायरेक्शन में मूव करे तो वहां पर साइन थीटा यूज करेंगे। किसी भी Work डन के लिए हमें एक तो फोर्स लगाना जरूरी है और उस फोर्स की वजह से उसमें डिस्प्लेसमेंट होना जरूरी है। जैसे मान लो कोई वॉल है, उस पर आपने फोर्स तो लगाया बट वो डिस्प्लेस नहीं हो रही है, उस केस में क्या होगा, Work डन जीरो होगा। इसके अलावा Work डन कब जीरो हो सकता है, जब एफ और एस के बीच में जो एंगल है, जो कोस थीटा होगा वो 90 डिग्री होगा, क्योंकि कोस 90 डिग्री पर क्या वैल्यू होती है, जीरो। वहीं कोस जीरो डिग्री पर मैक्सिमम होता है, वहां पर वैल्यू वन होती है। यानी किसी बॉडी पर हमने इस तरफ फोर्स लगाया है और वो इसी तरफ मूव कर रही है, यहाँ पर Work डन मैक्सिमम होगा। वहीं अगर हमने लगाया फोर्स इस डायरेक्शन में और बॉडी मूव कर रही है इस तरफ या इसके परपेंडिकुलर नीचे की तरफ, इस केस में कोस थीटा कितना हो जाएगा, 90 डिग्री, और कोस 90 डिग्री होता है जीरो, तो Work डन कितना हो जाएगा, जीरो। Work डन की यूनिट होती है एसआई यूनिट जूल, और सेम यूनिट Energy की होती है, Energy की भी एसआई यूनिट जूल है। Energy देखो टू टाइप की होती है, potential energy and kinetic energy. Potential energy होती है अपनी पोजीशन की वजह से, यानी उस पर जितनी हाइट होगी उसकी पोजीशन पर डिपेंड करेगी कि कितनी पोटेंशियल Energy होनी है। इसका फॉर्मूला होता है एम जी एच। एम का मतलब मास, जी का मतलब ग्रेविटी एंड एच का मतलब हाइट। देखो कोई भी बॉडी है, यहाँ पर अर्थ का सरफेस है, तो ये हाइट की वजह से पोटेंशियल Energy डिपेंड करती है, क्योंकि मास तो सेम है और ग्रेविटी अर्थ की सेम है, डिपेंड किस पे करेगा? हाइट पर। वहीं काइनेटिक Energy, जब मान लो कोई बॉडी है उसको आपने इस तरफ थ्रो किया है, कोई पत्थर है इस तरफ फेंका है, तो वो किस पर डिपेंड कर रहा है? आपकी वेलोसिटी पर। इसका फॉर्मूला है half M V square. Mass तो कांस्टेंट है ही, ये डिपेंड करता है कि आपने कितनी वेलोसिटी प्रोवाइड की है उसको। एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं इसका, पेंडुलम का। इसकी जो सेंटर की पोजीशन रहती है पेंडुलम की, इसे हम कहते हैं मीन पोजीशन। वहीं ये यहाँ से लेकर यहाँ तक मूव कर रहा है, तो ये जो पोजीशन आई इसकी, ये इसकी एक्सट्रीम पोजीशन है, यानी मैक्सिमम इतनी दूर तक जा रही है। देखो मीन पोजीशन पर देखते हैं, जब ये यहाँ से यहाँ तक मूव किया तो इसकी वेलोसिटी कंटिन्यूसली इंक्रीज हो रही थी, तो यहाँ पर इसकी मैक्सिमम वेलोसिटी हुई है, इसके आगे इसकी वेलोसिटी कम होनी स्टार्ट होगी। यहाँ पर वेलोसिटी मैक्सिमम है और इस वजह से यहाँ पर एक्सेलरेशन कितना होगा? जीरो, क्योंकि इसके बाद वेलोसिटी कम होनी स्टार्ट हो जाएगी। अब मैक्सिमम वेलोसिटी है, काइनेटिक Energy का फॉर्मूला क्या था? Half M we square. अब यहाँ पर मैक्सिमम वेलोसिटी है तो इस पोजीशन पर आपकी काइनेटिक Energy भी मैक्सिमम होगी, बट इस पोजीशन पर पोटेंशियल Energy मिनिमम होगी, क्योंकि यहाँ पर सबसे कम हाइट अटेंड कर रही है। यहाँ पर इसका सरफेस माने पूरे सिस्टम का, तो यहाँ पर सबसे कम हाइट अटेंड कर रहा है। इसके अलावा कहीं भी जाएगा ये तो हाइट इसकी कुछ ना कुछ इंक्रीज ही होगी। कई बार क्वेश्चन में आ जाता है कि पेंडुलम में पोटेंशियल Energy कहाँ पर जीरो होगी। उस केस में सिर्फ पेंडुलम को एक सिस्टम मानते हैं, तो उस केस में इसकी वैल्यू जीरो होगी मीन पोजीशन पर। पोटेंशियल Energy मैक्सिमम है एक्सट्रीम पोजीशन पर, क्योंकि यहाँ पर ये मैक्सिमम हाइट अटेंड की है। और इस पोजीशन पर वेलोसिटी कितनी हो गई इसकी? जीरो। मीन पोजीशन पर इसकी वेलोसिटी मैक्सिमम थी, उसके बाद डिक्रीज हुई, यहाँ तक पहुंचते पहुंचते जीरो हुई, इसके बाद ये वापस मूव करना स्टार्ट करेगा, यहाँ पर इसकी वेलोसिटी जीरो है और वेलोसिटी जीरो है तो काइनेटिक Energy भी एक्सट्रीम पोजीशन पर कितनी होगी? जीरो। और इस केस में मैक्सिमम हाइट अटेंड करी है इसने, तो इस केस में पोटेंशियल Energy इसकी मैक्सिमम होगी। पोटेंशियल Energy का फॉर्मूला क्या होता है? M G H, mass into gravity into height. Maximum height maximum potential energy. देखो नीचे यही गिवन है, zero acceleration at mean position. Zero acceleration होगा मीन पोजीशन पर पेंडुलम के। वहीं मीन पोजीशन पर वेलोसिटी मैक्सिमम होगी, एक्सेलरेशन जीरो होगा, काइनेटिक Energy मैक्सिमम होगी और पोटेंशियल Energy मिनिमम होगी, क्योंकि हाइट मिनिमम है। और एक्सट्रीम पोजीशन पर वेलोसिटी मिनिमम होगी, यानी लास्ट पोजीशन पर जाते जाते एक्सट्रीम पर जीरो ही हो जाएगी। काइनेटिक Energy जीरो हो जाएगी इस वजह से, क्योंकि वेलोसिटी जीरो है। और पोटेंशियल Energy हाइट पर डिपेंड करती है, तो हाइट मैक्सिमम है, पोटेंशियल Energy भी मैक्सिमम हो जाएगी। अब कोई प्लेन है, इस तरफ मूव कर रहा है, इस वजह से इसमें काइनेटिक Energy भी होगी वेलोसिटी की वजह से, और इसने कुछ ना कुछ हाइट अटेंड भी कर रखी है, इस वजह से इसमें पोटेंशियल Energy भी होगी। डायनामो एक जनरेटर है और डायनामो का काम है मैकेनिकल Energy को इलेक्ट्रिकल Energy में कन्वर्ट करना।
कन्वर्जन ऑफ Energy, देखो पहले बताया था कन्वर्जन जहां भी आ जाए, मतलब इनिशियल में भी उतना ही था, बाद में भी उतना ही है। कन्वर्जन ऑफ Energy का मतलब यही है, energy can neither be created nor be destroyed. कभी भी Energy को क्रिएट नहीं किया जाता, ना ही खत्म किया जाता है, बस ये एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में चेंज होती है।
अब ये क्वेश्चन देखते हैं। देखो एक प्लेन है, उसने एक बॉम्ब ड्रॉप किया है, तो वो बीच मिड एयर में यानी बीच हवा में ही एक्सप्लोड कर गया है, तो उसमें क्या फर्क पड़ेगा? उसकी काइनेटिक Energy इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी, या फिर उसके मोमेंटम में कुछ इंक्रीज या डिक्रीज होगा। देखो एज्यूम कर लो ये कोई प्लेन है, अब ये जिस वेलोसिटी से जा रहा था उसी वेलोसिटी से जब ये बॉम्ब को ड्रॉप करेगा तो वो भी उसी वेलोसिटी से आगे की तरफ जाएगा, तो कुछ इस तरह वो ड्रॉप होगा। मान लो यहाँ पर वो बॉम्ब आकर गिरा है, तो ये बॉम्ब यहाँ मिड एयर में एक्सप्लोड हुआ है। अब ये एक्सप्लोड हुआ है क्योंकि इसके अंदर कुछ केमिकल रिएक्शन हुई है, उस केमिकल रिएक्शन की वजह से जो ये बॉम्ब की सेल थी इस पर फोर्स लगा है। अब इस फोर्स की वजह से जो सेल थी वो छोटे-छोटे टुकड़ों में डिवाइड होकर इधर-उधर बिखर गई। मान लो ये छोटे-छोटे सेल थे बॉम्ब के, जो इंटरनल फोर्स था उस वजह से कुछ ना कुछ Work डन हुआ है, तभी ये ब्रेक हुई है और इस तरफ अलग-अलग डायरेक्शन में इसके बॉम्ब के छोटे-छोटे टुकड़े मूव किए हैं। अब मोमेंटम की बात करते हैं। देखो मोमेंटम के बारे में मैंने आपको पिछले किसी लेक्चर में समझाया था, अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा है तो एक बार देख जरूर लेना। इस मोमेंटम में, मोमेंटम के लेक्चर में मैंने कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम के बारे में भी बताया था। उसमें बताया था मैंने कि इनिशियल मोमेंटम और फाइनल मोमेंटम दोनों सेम रहते हैं, कंजर्व रहते हैं अगर उन पर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगाते हम। तो यहाँ पर कोई एक्सटर्नल फोर्स तो लगा नहीं है, इंटरनल केमिकल रिएक्शन हुई है, इंटरनल फोर्स लगा है, उस वजह से एक्सप्लोड हुआ है। तो जब एक्सटर्नल फोर्स ही नहीं लगा है तो कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम की वजह से इनिशियल मोमेंटम फाइनल मोमेंटम के बराबर रहता है। तो यानी यहाँ पर मोमेंटम में तो कोई चेंज होगा नहीं, तो ये दो ऑप्शन तो कैंसिल हो जाते हैं। अब देखते हैं काइनेटिक Energy में क्या चेंज होता है। काइनेटिक Energy का फॉर्मूला होता है, क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर। अब मान लेते हैं पहले इसका मास था कैपिटल एम और वेलोसिटी थी वी, तो इस बॉम्ब की काइनेटिक Energy थी हाफ एम वी स्क्वायर। पर जब ये छोटे-छोटे सेल में बिखर गया, मतलब एक कैपिटल एम है और जब ये छोटे-छोटे सेल में बिखर गया तो सबका मास अलग-अलग हो गया, एम वन एम टू। तो इनके मास में जैसे इसकी काइनेटिक Energy होगी हाफ एम वन और मान लो इसकी वेलोसिटी we one है उसका स्क्वायर, ऐसे ही प्लस में इसकी काइनेटिक Energy जोड़ेंगे, फिर प्लस में इसकी काइनेटिक Energy, जितने भी सेल होंगे उनकी काइनेटिक Energy जोड़ेंगे। अब जो इनिशियल में काइनेटिक Energy थी और फाइनल के काइनेटिक Energy में क्या फर्क होगा? फाइनल वाली काइनेटिक Energy कुछ ना कुछ इनिशियल काइनेटिक Energy से ज़्यादा होगी, क्योंकि इसमें यहाँ पर कुछ ना कुछ Work डन हुआ है, उस Work डन की वजह से कुछ ना कुछ काइनेटिक Energy इंक्रीज हुई है। अब ये क्वेश्चन देखते हैं, एक पार्टिकल है सिंपल हार्मोनिक मोशन में मूव कर रहा है, तो जब वो अपनी मीन पोजीशन पे आता है, अपनी पासिस थ्रू मीन पोजीशन, तो उसमें काइनेटिक Energy और पोटेंशियल Energy इन दोनों में पूछा है क्या मैक्सिमम होगा और क्या मिनिमम होगा। तो सिंपल हार्मोनिक मोशन एक रिस्टोरिंग फोर्स की वजह से लगता है, यानी वो अपनी उसकी एक जो मीन पोजीशन है उसको बार बार क्रॉस करता है और एक बार एक्सट्रीम पोजीशन तक जाता है, यानी एक बार एक्सट्रीम पोजीशन तक जाता है और फिर मीन पोजीशन को क्रॉस करता है, यानी ये तरह से उसकी ये साइकिल होती है। ये समझ लो मीन पोजीशन है, ये एक्सट्रीम पोजीशन है, तो बार बार अपनी जो ये मीन पोजीशन है इसको क्रॉस करता है और एक पर्टिकुलर लेवल तक जाता है। एग्जाम्पल इसका पेंडुलम, ये पेंडुलम का ये एग्जाम्पल लिया है हमने। पेंडुलम भी एक सिंपल हार्मोनिक मोशन में ही मूव करता है और जो ये रिस्टोरिंग फोर्स होता है ये फोर्स हमेशा उसके मीन पोजीशन की तरफ ही लगता है, यानी उसके इक्विलिब्रियम पोजीशन की तरफ, यानी इधर से जितना भी मूव करेगा ये, ये फोर्स हमेशा इस डायरेक्शन में तो मीन, मीन पोजीशन की तरफ लगेगा और यहाँ से यहाँ तक कहीं भी है तो इस तरफ लगेगा, यानी मीन पोजीशन की तरफ ही लगता है। और ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है जितना डिस्टेंस ये कवर कर रहा है, क्योंकि जितनी ज़्यादा दूर तक जाएगा ये उतना ही फोर्स लगेगा इस तरफ, ठीक है। तो मैक्सिमम मान लेते हैं एक्सट्रीम पोजीशन ये है, मीन पोजीशन ये है। तो मैंने आपको बताया था कि हमेशा मीन पोजीशन में क्या मैक्सिमम होता है क्या मिनिमम होता है। देखो जो पोटेंशियल Energy है वो किस पर डिपेंड करती है, हाइट पर। पोटेंशियल Energy हाइट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहती है। फॉर्मूला इसका एम जी एच, एम तो कांस्टेंट है, जी भी कांस्टेंट है, जी क्या है ग्रेविटी, एम मास है, तो अर्थ की ग्रेविटी भी कांस्टेंट रहेगी और बॉडी का जो मास है वो भी कांस्टेंट रहेगा। फर्क किसमें होगा, एच में, एच ही चेंज कर सकते हैं। तो हाइट यहाँ पर सबसे ज़्यादा कहाँ पर है, या इस पोजीशन पे या फिर इस वाली एक्सट्रीम पोजीशन पे। यहाँ पर जो बीच में आता है पेंडुलम के, यहाँ पर हाइट मिनिमम होती है, इस वाली जगह पर मिनिमम हाइट है, तो मिनिमम हाइट है तो इसका मतलब पोटेंशियल Energy भी मिनिमम होगी। तो जहाँ पे पोटेंशियल Energy मैक्सिमम है वो तो क्रॉस ही कर दो, ए और सी क्रॉस हो जाएंगे। अब काइनेटिक Energy किस पर डिपेंड करती है, वेलोसिटी पर।
इसका फॉर्मूला क्या है? Half M V square. M constant है, चेंज होती है वेलोसिटी। अब वेलोसिटी कहां पर मैक्सिमम होगी? जो मीन पोजीशन है यहां पर वेलोसिटी मैक्सिमम होगी। क्यों? क्योंकि जब ये एक्सट्रीम पोजीशन पे गई है यहाँ पर तो वेलोसिटी जीरो हुई है, पहले तो इस तरफ जा रही थी ये, अब ऑपोजिट साइड मूव करना स्टार्ट किया है, तो यहाँ से वेलोसिटी इंक्रीज होना स्टार्ट हुई है, मैक्सिमम इसकी मीन पोजीशन तक जाएगी। इसके बाद फिर से स्पीड कम होना स्टार्ट होगी, मतलब वेलोसिटी भी कम होना स्टार्ट होगी, क्योंकि रिस्टोरिंग फोर्स लगेगा इस तरफ, इस वजह से वेलोसिटी कम होना स्टार्ट हो जाएगी। मैक्सिमम वेलोसिटी है मीन पोजीशन पर, तो मीन पोजीशन पर वेलोसिटी मैक्सिमम है तो काइनेटिक Energy भी मैक्सिमम होगी, क्योंकि काइनेटिक Energy डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है वेलोसिटी के। Maximum kinetic energy and minimum potential energy, यानी बी आपका आंसर है।
अब नेक्स्ट देखते हैं Power. Power क्या होता है? Work अपॉन में टाइम। एक यूनिट टाइम में कितना Work डन हुआ है उसे हम Power कहते हैं, और इसकी यूनिट है एसआई यूनिट वाट। तो Work डन की क्या यूनिट है? जूल, टाइम की सेकंड। तो वन वाट हुआ वन जूल पर सेकंड। अब सेकंड को हम इस तरफ लेके आते हैं तो वन वाट सेकंड कितना हुआ? वन जूल। और सेकंड को अगर हम आवर में कन्वर्ट करते हैं तो यहाँ पर हमें छत्तीस सौ से डिवाइड करना पड़ेगा और वो उधर जाकर कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे जूल को, तो वन वाट आवर कितना हुआ, थर्टी सिक्स हंड्रेड जूल। अब वाट को किलो वाट में कन्वर्ट करना है तो ये कितना हो गया, thirty six hundred into one thousand joule, one kilo watt hour. और इसको आगे सोल्व करें तो थ्री पॉइंट सिक्स इंटू टेन की Power सिक्स जूल। और यही होता है वन यूनिट ऑफ लाइट। आपके घर में जो लाइट यूज करते हैं वो इक्वल होती है वन किलो वाट आवर के या थ्री पॉइंट सिक्स इंटू टेन की Power सिक्स जूल। एक हॉर्स Power में सात सौ छियालीस वोट होती है। आज के लिए इतना ही। बाकी कोई भी क्वेरीज या फिर कोई डाउट आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। Thank you.